जैसा बच्चों कॉलेज रिव्यू की सीरीज चल रही है उसमें बच्चों का डिमांड आया कि Ajay Kumar Garg Engineering College का भी आप लोग रिव्यू कर दीजिए। तो इस वीडियो में हम लोग बिल्कुल शॉर्ट रिव्यू आपका करने वाले हैं। इस छोटे से वीडियो के अंदर सब कुछ डिस्कस हो जाएगा, हॉस्टल कैसा है, प्लेसमेंट्स कैसा है, इंफ्रास्ट्रक्चर कैसा है, एवरीथिंग जितनी भी चीजें इस वीडियो में डिस्कस होंगी, इसलिए इस वीडियो को पूरा देखना, कट ऑफ भी डिस्कस करेंगे। इस वीडियो को देखने के बाद आपका कोई भी डाउट नहीं रहेगा, ठीक है। इसलिए अब ज्यादा बात नहीं करते हैं, डायरेक्ट वीडियो को स्टार्ट करते हैं। AKGEC Ajay Kumar Garg Engineering College जो कि गाजियाबाद में रहने वाला है, लोकेशन आपको सही देखने को मिलेगी। बाकी एरिया की बात करें तो 40 एकर्स का कैंपस है, तो एक आपका डिसेंट सा कैंपस है। मैं नहीं कहूँगा कि ज़्यादा बड़ा कैंपस है, ज़्यादा ही छोटा है, एक डिसेंट सा आपको एरिया देखने को मिलता है। इस्टेब्लिश हुआ था 1998 में, तो यानी कि काफ़ी पुराना कॉलेज है। अप्रॉक्सीमेटली 25 साल से ज़्यादा हो गए हैं कॉलेज को। कैंपस की फोटो आप लोग देख सकते हो। बाकी प्लेसमेंट्स की बात करेंगे तो हाईएस्ट पैकेज यहाँ पे 33 एलपीए गया है, जो कि जेन्युइन है। बाकी यहाँ पे हाईएस्ट पैकेज 1 करोड़ से ऊपर का भी गया है, लेकिन वही वो आपका समझो कि ऑफ कैंपस है, ठीक है ना, मतलब बच्चे ने कहीं और अप्लाई किया वहाँ लग गया तो वो, वो ऑफ कैंपस है, ठीक है। तो मेन आप 33 एलपीए मान के चलो। बाकी एवरेज पैकेज यहाँ पे आपको 2022 में लगभग 5.1 एलपीए के आसपास देखने को मिलता था, अब इंप्रूव होकर के 5.22 एलपीए यानी कि 5 से 6 लाख का अप्रॉक्सीमेटली आपको एवरेज पैकेज देखने को मिलेगा। हॉस्टल्स की बात करें तो यहाँ पे टोटल 6 हॉस्टल्स देखने को मिलेंगे और यहाँ पे आपको हॉस्टल्स के अंदर बेसिक सारी फैसिलिटीज देखने को मिल जाएगी। बेड, चेयर, टेबल, अलमीरा, ये सब जितनी भी चीज़ें होती हैं हॉस्टल्स के अंदर देखने को मिल जाएगी। यहाँ पे जो टोटल कैपेसिटी रहने वाली है 900 फॉर बॉयज़ एंड 650 फॉर गर्ल्स, इतने बच्चे हॉस्टल में रह सकते हैं। बाकी यहाँ पे 4 मील्स देखने को मिल जाएगी, ठीक है। और आपको बताया मैंने हॉस्टल में सारी चीज़ें आपको बेसिक देखने को मिल जाती है। मेस फूड यहाँ का ठीक ठाक सा रहने वाला है। ऑब्वियसली जो घर का खाना है वो आपको नहीं मिलेगा। बाकी स्पोर्ट्स की बात करते हैं, स्पोर्ट्स के अंदर भी बेसिक सारी चीज़ें हैं, जैसे कि बैडमिंटन हो गया, फुटबॉल हो गया, कबड्डी हो गया, खो खो हो गया, पूल टेबल हो गया, रनिंग ट्रैक्स, क्रिकेट का ग्राउंड, वॉलीबॉल, बास्केटबॉल, जिम हो गया। बाकी इंडोर स्पोर्ट्स में चेस, कैरम, टेबल टेनिस, ये सब आप लोग खेल सकते हो। देखो बच्चों, अभी तो हमने थोड़ा सा डिस्कस किया है, अभी आगे और भी चीजें डिस्कस करने वाले हैं। बट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे क्या है कि आपकी जैसी ही चॉइस फिलिंग शुरू हो जाएगी, शुरू होने के बाद आपकी चॉइस फिलिंग काफी अच्छे से करनी है, क्योंकि यहाँ पे 700 से ज्यादा कॉलेजेस हैं और इतने सारे कॉलेजों में किसी में 10 ब्रांच, किसी में 8 ब्रांच, किसी में 12, इतनी ज्यादा ज्यादा ब्रांचेस होती है और इन ब्रांचेस और कॉलेजेस को एक अच्छे से प्रायोरिटी में आपको लगाना होगा, क्योंकि अगर आपकी प्रायोरिटी गलत हो गई तो आपको लेने के देने पड़ सकते हैं, यानी कि हो सकता है कि आप अच्छी रैंक ला करके भी आपको अच्छा कॉलेज ना मिले। इसलिए चॉइस फिलिंग बहुत इंपॉर्टेंट होती है। अगर बच्चों अच्छे से चॉइस फिलिंग कर लोगे ना, चाहे थोड़ी सी बेकार रैंक भी आई है, 8 लाख 10 लाख ऐसी आई है, फिर भी सीएससी एक अच्छे कॉलेज के अंदर मिल सकता है। क्योंकि अगर गलत कॉलेज मिल जाता है तो आपको प्लेसमेंट अच्छे से नहीं लगेगी एंड साथ ही साथ जाकर के आपको ताने सुनने को मिलेंगे, जिस कॉलेज में जाओगे वहां भी बच्चे कहेंगे बढ़िया कॉलेज मिल सकता था तो कैसे चॉइस फिलिंग करके आया जो इस कॉलेज में आ गया। साथ ही साथ आपके पेरेंट्स की जो मेहनत की कमाई है, कॉलेजों में एक लाख दो लाख इतनी ज्यादा ज्यादा फीस आप देने वाले हो, किसी गलत कॉलेज में वेस्ट नहीं करना चाहोगे। तो बच्चों अगर आप चाहते हो आपकी रैंक पे बेस्ट कॉलेज, तो हमारा काउंसलिंग सपोर्ट ज्वाइन कर सकते हो, क्योंकि हमारे पास छह साल से ज्यादा का एक्सपीरियंस है। हम जानते हैं कि कैसे आपको चॉइस फिलिंग कराना है जिससे कि बेस्ट कॉलेज आपको दिलवा सकें। मैं आपको फीचर्स जल्दी से बता देता हूं। सबसे पहले जैसे ही आप लोग ज्वाइन करते हो, ज्वाइन करते आपको एक कॉल आता है, कॉल करके आपके सारे डाउट्स क्लियर कर दिए जाते हैं और एक पर्सनल मेंटर आपको अलॉट करते हैं, जिनसे अभी से लेकर के जब तक आप कॉलेज नहीं पहुंच जाते तब तक पूरा आप लोग जितने भी डाउट्स आते हैं सब कुछ पूछ सकते हो। एंड साथ ही साथ जाकर के आपको एक व्हाट्सएप ग्रुप में भी ऐड कराया जाता है, जिस व्हाट्सएप ग्रुप में अभी से लेकर के जब तक आपका काउंसलिंग चलेगा तब तक सब कुछ आपको पता चलता रहेगा। इसके बाद आता है मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज, that is your choice filling. आपकी जो पर्सनलाइज्ड चॉइस फिलिंग है वो आपके मेंटर्स कराने वाले हैं। क्या आपके मेंटर्स आपकी पूरी की पूरी पर्सनलाइज्ड चॉइस फिलिंग कराएंगे आपकी रैंक और आपकी कैटेगरी के हिसाब से। जितने भी काउंसलर्स हैं मार्केट के अंदर, कोई भी पर्सनलाइज नहीं कराने वाला, ऐसी कोई पीडीएफ वीडीएफ भेज दी कोई सी भी बस, ऐसा नहीं, यहाँ पर्सनलाइज्ड आपका करवा करके दिया जाएगा। एंड इसके बाद डॉक्यूमेंट्स के रिलेटेड हो गए, जितनी भी चीजें स्कॉलरशिप के बारे में हर कुछ आपको पता चल रहा होगा। तो इतनी सारी चीज हम आपको दे रहे हैं। इसके लिए फीस कितनी चार्ज करें, ओनली अभी के लिए बच्चों आपसे हम ट्रिपल नाइन चार्ज कर रहे हैं। कितना? Triple nine. बट ये कुछ बच्चों के लिए ही है, कुछ बच्चों के बाद इसकी फीस जो है ट्रिपल नाइन से बढ़ा करके पंद्रह सौ रुपए कर दी जाएगी, क्योंकि कॉलेज में दो दो लाख रुपए खर्च करने वाले हो, यहाँ काउंसलिंग के लिए हजार रुपए के लिए सोचने लग जाओगे, फिर बाद में रिग्रेटमेंट होगी कि काश मैं ले लेता जिससे मुझे बढ़िया कॉलेज मिल जाता। तो जल्दी से जाकर के ज्वाइन कर लें। अब आ जाते हैं बच्चों कट ऑफ का डिस्कशन करते हैं। सीएससी ब्रांच one lakh thirteen thousand तक यहाँ पे एडमिशन मिल जाता है। पहले यूपी वाले बच्चों को करते हैं, फिर ऑल इंडिया वाले बच्चों का करेंगे, ठीक है। फिर computer science one lakh eighty two thousand तक, IT branch two lakh ten thousand तक, EC branch five lakh rank तक मिल जाता है, ठीक है। ईसी ब्रांच आपको पाँच लाख रैंक तक मिलता है। बाकी ओबीसी आप लोग देख सकते हो, ईडब्ल्यूएस देख सकते हो, एससी और एसटी देख सकते हो। एसटी का तो इसलिए नहीं दिखाया क्योंकि उन्हें सब मिल जाएगा। सिविल ब्रांच यहाँ पे देख लो सिक्स लाख इलेवन थाउजेंड तक, मैं इतना नीचे बिल्कुल सजेस्ट नहीं करूंगा। बाकी सीएससी डेटा साइंस की बात करें, एफडब्ल्यू सीट्स यानी कि फी वेवर वाली सीट, जिसमें क्या होगा कि जो भी आपके कॉलेज की फीस लग रही है उसमें ट्यूशन फीस पूरी माफ हो जाएगी, बस आपको रिमेनिंग जो फीसेस है वो बस देनी पड़ेगी। इसमें आपको नाइन्टी फोर थाउजेंड तक CSC data science, CSC branch आपको एफडब्ल्यू चाहिए नाइन्टी थ्री थाउजेंड तक, ईसी ब्रांच एफडब्ल्यू में चाहिए वन लाख थर्टी थ्री थाउजेंड, थोड़ी अच्छी रैंक चाहिए होती है। बाकी ऑल इंडिया वाले बच्चों की बात करें यानी कि अदर स्टेट वाले बच्चों की, सीएससी ब्रांच नाइन्टी सिक्स थाउजेंड तक, ओनली सीएस की बात करें कंप्यूटर साइंस तो one lakh forty thousand, IT branch one lakh fifty five thousand, EC branch three lakh thirteen thousand and civil branch six lakh eighty eight thousand तक मिल जाता है। बाकी फीस की बच्चों बात करेंगे तो फोर लाख नाइन्टी थ्री थाउजेंड के अप्रॉक्सीमेटली, पांच लाख के अप्रॉक्सीमेटली इंस्टीट्यूट की फीस है, कॉलेज फीस है। बाकी हॉस्टल का खर्चा भी लगभग आपको चार से पांच लाख का देखने को मिलेगा। टोटल खर्च आप लोग मान के चलो कि नौ से दस लाख का खर्च आपका आ रहा होगा। ओवरऑल बात करूं तो आरओआई आपको उतना भी बढ़िया देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है, क्योंकि दस लाख लगाने वाले हो, अगर हॉस्टल भी लेंगे तो पाँच छः लाख की प्लेसमेंट नॉर्मल बच्चों को मिलती है। बाकी अगर आपने अच्छे से करा, पूरे चार साल अच्छे से यूटिलाइज करे, स्किल्स पे काम करा, तो नौ दस लाख का भी बच्चे उठा लेते हैं प्लेसमेंट। लेकिन वो काफ़ी मुश्किल होता है, काफ़ी अच्छे एफर्ट्स आपको डालने पड़ते हैं, ठीक है, तब जाकर के वो मिलता है। तो आप लोग को देख सकते हो, एडमिशन ले सकते हो क्योंकि ये टॉप कॉलेजेस के अंदर आता है। I hope so कि बच्चों आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे, फिर भी कुछ बच रहे हैं तो कमेंट सेक्शन में जाके पूछ सकते हो। और हाँ, ध्यान से काउंसलिंग सपोर्ट में एनरोल कर लेना। सो बस यार, thank you for watching this video. जय हिंद, जय भारत।